बारी बरसी खटन आसी खटके लंदा जोरी, ओ जी दो हज़ार इक्कीस दी Lohri. सत श्री अकाल सारिਆਂ नूं, होर दसो की हाल? असीं इत्थे पंजाब दी Lohri दी कई सारी कहानियां किस्से सुनाने आंदे हैं। Lohri जो है वो भारत के कई प्रांतों में कई रूप में मनाया जाता है और आपको बता दें कि Lohri को पहले तिलौरी कहा जाता है। Lohri के कई ऐसे रोचक तथ्य जिनके बारे में शायद ही आप जानते हो। इसको आपको बता दें कि चौदह को मकर संक्रांति देश के कई प्रांत में मनाया जाता है और इसी को आपको जो Lohri पर्व है ये ऋतु बदलने के साथ होता है, बसंत के आगमन के साथ ही Lohri को मनाया जाता है। पंजाब में इसे पहले तिलौरी के नाम से जाना जाता था, उसके बाद इसे नाम दिया गया Lohri. पंजाब के आज भी कई प्रांत में Lohri को लोई या लोई के नाम से भी जाना जाता है। असी पंजाबियां नूं तो पता ही हैगा कि कैसे मनाते हैं Lohri, लेकिन जो लोग इसके बारे में नहीं जानते हैं, जो पंजाब और हरियाणा से ताल्लुक़ नहीं रखते हैं या फिर जिन्होंने कभी इसे देखा नहीं मनाते हुए, उन सब के लिए आज हम ऐसे कुछ रोचक बातें Lohri के बारे में लेकर आए हैं। आपके भी दिमाग में एक सवाल उठता होगा कि आखिर Lohri मनाते कैसे हैं। तो आपको बता दें कि Lohri के दिन आग जलाकर, Lohri की जो संध्या होती है, सुबह में माथा टेका जाता है, पूजा पाठ किया जाता है और उसके बाद शाम को लकड़ी जलाकर उसके चारों तरफ परिक्रमा किया जाता है, आप आग के फेरे लगाए जाते हैं और उसके बाद उसमें रेवड़ी, मक्के के दाने, मूंगफली, तिल आदि को डाला जाता है और उसे खाया जाता है। तो कुछ इस तरीके से, और आपको बता दें कि उसके बाद भंगड़ा भी पाया जाता है। तो इस तरीके से पंजाब और हरियाणा में Lohri मनाया जाता है। अब आधुनिकता को देखते हुए कई जगह Lohri की पार्टियां सेलिब्रेट की जाती है। आपको बता दें कि पहले जो था प्राचीन काल में, जो पहले जो Lohri थी उस वक्त ऐसा होता था, Lohri आने से पहले ही बच्चे इसका इंतज़ार करते थे, पहले ही रोली और तिल आना शुरू हो जाता था। आपको क्या पता है कि तिलौरी वर्ड कहाँ से निकला है? जो तिलौरी शब्द है वो तिल और रोली को मिलाकर बनता है तिलौरी, तो यहीं से तिलौरी शब्द का इजाद हुआ। आपको बता दें कि देश के कई प्रांत में Lohri को धूमधाम से मनाया जाता है, ना सिर्फ हमारे देश में, लेकिन आपको बता दें कि विदेशों में भी, जहां कई जगह पंजाबी हैं, कई जगह गुरुद्वारा स्थित है। अगर हम कनाडा की बात करें या अमेरिका की बात करें तो वहाँ जहाँ पे कुछ ज़्यादा मात्रा में पंजाबी हैं तो वहाँ पे भी Lohri को मनाया जाता है। सुंदर मंदरिये तेरा कौन बेचारा, दुल्ले दी भट्टी आई फिर शक्कर पाई, क्या समझे आप? आपको बता दें कि प्राचीन काल की जो कहानी है Lohri मनाने की, आपको शायद ना पता हो, लेकिन आज हम आपको उसी से रूबरू कराएंगे। Lohri क्यों मनाया जाता है? तो कई लोग कहते हैं कि संत कबीर की जो पत्नी थी लोई, उनके याद में मनाया जाता है Lohri. यह भी मान्यता है कि सुंदरी और मुंदरी नाम की लड़कियों को राजा से बचाकर दुल्ला भट्टी नामक डाकू जो था वो किसी अच्छे लड़के से शादी करवा दिया। तब से ऐसा भी कहा जाता है कि सुंदर मंदरिये के याद में भी इस Lohri को मनाया जाता है। आपको बता दें कि जब नववधू आती है या फिर पुत्र पैदा होता है तो लड़की के घर से वस्त्र, मूंगफली और साथ में तिलौरी आदि आने का परंपरा है और उसे Lohri कहते हैं। लड़की के घर से Lohri आता है और जब पुत्र वधू नई नई आती है और वो मायके में होती है, वहाँ लड़के के घर से उसके घर Lohri आने की परंपरा है। तो कुछ इस तरीके से आज भी पंजाब के कई शहरों में बड़े धूमधाम से भंगड़ा पाते हुए Lohri मनाया जाता है। हिंद भारत की ओर से सारे नु Lohri दी लख लख बधाइयाँ। घर में रहो, चंगा रहो, भंगड़ा पौंदे रहो।
खबरों में बने रहने के लिए चैनल को Subscribe करें और ये बेल आइकन जरूर दबाएं।